किसान भाइयों, किसान को अपने चक पे रोज आना चाहिए, अपनी फ़सल को देखना चाहिए। फ़सल अपना हाल चाल बताती है, उसकी शिकल देखनी चाहिए। गन्ने में कीड़ा है, ये क्या है। ज़्यादातर मेरे किसान भाई वे मरे हैं ज़्यादा कीड़े से, जिन्होंने आठ आठ दिन चक्कर नहीं लगाया। भाई कुछ मेरे भाई बुरा मानेंगे, बुरा मत मानना, मैं अपना अनुभव बता रहा हूँ। भाइयों, जब आप खेत पर आते हैं, नीचे से ऊपर तक गन्ने की तरफ़ देखिए, आपको पता लग जाएगा हमारा गन्ने में क्या कमी है, क्या मांग रहा है। अगर तिरछा हो रहा है तो बंधाई मांग रहा है। अब बंधवाने में कोई फ़ायदा नहीं। अब तो भाइयों, सिर्फ़ जो गेहूँ का बोया हुआ गन्ना है और वो मई जून में जाएगा, वो तिरछा हो रहा था, उसकी आप मेड़ लगवा सकते हो ताकि वो गिरने से बच जाए। बाकी और ज़रूरत नहीं है। फागण के में भी फरवरी में छोल छुल जाए, लग जाएगी। बाजी किसान के तो जनवरी में लग जाती है। अब जरा हमारा ये फागण का बोया तो मार्च में है, अप्रैल में फागण का माना गया। तो भाइयों, इसमें अब हमें ज़रूरत नहीं बंधवाने की, क्योंकि इसमें तो ऑटोमेटिक ही फरवरी से मार्च तक छोल आ जाएगी। इतने दिसंबर जनवरी ले ये पिड्डी कबाड़ निमट जाएगा सारा। किसान भाइयों, इसमें भी गलती हुई हमसे। चलो, गलती को मान लेना चाहिए किसान को, अगली बार सुधार कर ले। भाई इसमें हमने सब्ज़ी बो दी थी। सब्ज़ी बो बोई जाती है अलग खूड़ में, वो हमने बीच में बो दी खीरे और टिंडे जना क्या क्या बोए थे। तो भाई उस वजह से नाले खुड़ाई नहीं हो पाई ना हमारे पास कोई यंत्र था। झोटा किराए से चलवाया, इतना सब्ज़ी रही, इतना तो ज़रूरत नहीं पड़ी। एक बार हमारे बटाईदार ने खुरपी निकाल ली थी इसमें, पर लेकिन एक फ़ायदा रहा हमने इसकी। किसान भाइयों, सूखे में जितनी जुताई होती है खेतों की, उतना ही लाभ होता है। हमने खेत सूखा कमाया था, पिड्डी काटने के बाद में इसमें चार चार बार तो रोटावेटर किया, फिर दे टीलर दे मेड़ा दे टीलर दे मेड़ा दे टीलर दे मेड़ा, फिर पड़े करी। पड़ेवा करने के बाद में बल्कि पहले कंप्यूटर मांझा लगवाया। तीन चार साल में एक बार परेश तो लगवा लेनी चाहिए किसान को, क्योंकि पानी का एक टिकारा भी ऊँचा तो फिर, फिर पानी जो भरने तक चलाना पड़ता है, तो पानी की बचत होती है भाइयों। पानी की बचत होगी तो जो ज़्यादा पानी लगता है फसल में, फसल को हानि होती है, वो भी हानि नहीं हो पाती। तो दोस्तों, ज़मीन समतल होनी चाहिए। अब तो दुनिया जाग गई है, गड्ढे में फसल नहीं होती कभी भी।
धान देख लीजिए, धान अगर झील में है तो वो देर में पकती है। गन्ना अगर झील में है तो गन्ना बारीक रह जाएगा। गन्ने को पानी चाहिए, आठवें दिन दिए जाओ आप, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों, रोज़ पानी भरा रहेगा किसी खूंट में तो गन्ना गल जाएगा। भाइयों, इसलिए मेरा मत सुझाव ये है, जैसे मेढा गिर गया, इसको अब छेड़ना नहीं है। छेड़ोगे तो इसकी जड़ पड़ जाएगी, इसे ऐसी पड़ा रहने दो, क्यों गन्ना पक चुका है, अब तो फैक्ट्री पे जाना है ये। जिन क्षेत्रों में गन्ना नहीं बोया, फैक्ट्री नहीं है, उन किसानों को ये सोच कर बोना चाहिए, या तो वो बीज तैयार करें, या भाई वे गन्ने का किस्सा अनुबंध कर लें कि दो सौ रुपये या ढाई सौ रुपये कलेसर में डालकर उस किसान की लागत भी वसूल नहीं होती। तो भाइयों, हमारे यहाँ तो फैक्ट्री है, हालाँकि बचता इसमें कुछ भी नहीं है, पर यो है घटता भी नहीं, लामपेट भी ऊपर हो जा। एक भाइयों, जहाँ मॉल का पानी है वहाँ फसल भी कम होती है। देखिए, घर का पानी हो तो रोज़ पानी भर लो, तीसरे दिन भर लो, आठवें दिन भर लो। भाई ट्रेंच विधि का एक फ़ायदा, अभी एक पानी खूब झला रहा खेत, लेकिन ऊपर से गन्ने की जड़ में पानी नहीं है फिर भी, क्योंकि मट्टी चढ़ी हुई है गन्ने पे। इसलिए मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, ट्रेंच विधि का ही फ़ायदा है। अगर हम चौबीस या छब्बीस इंच पे बोएँगे तो उसकी गुल पर मट्टी नहीं आ पाती, इसलिए चौड़ी का यही लाभ है। इसकी जड़ में नमी रहती है, डायरेक्ट पानी नहीं आता, इसलिए गन्ना मोटा फलता फूलता है। भाइयों, चार चार बार बाँध दिया फिर भी गन्ना काबू से बाहर है। अगर ट्रेंच विधि का ट्रैक्टर होता तो ये ना बंधवाना पड़ता हमें। ट्रेंच विधि वाले फेल हो जाए, जब गन्ने खेत में ज़्यादा लागत लग जाए ना, घना तगड़ा गन्ना हो जाता तो फिर बाँस बल्ली लगाते हैं किसान, वो भी गलत ही है। चंद्रहास हैं जयसिंहपुर के, उन भाई ने वे मीडियम खेती करते हैं, नब्बे सौ का उनको सौदा जाता बड़े आराम से। वे इतनी लागत लगाते हैं गन्ने में कि उन्हें लॉस नहीं होता, उनका एवरेज इतना बढ़िया ना वे बंधवाते गन्ने को। ज़्यादा बंधवाना भी लाभदायक नहीं है। भैया देखिए कितना अच्छा गन्ना खड़ा है, दस ग्यारह फुट तो हो जाएगा मीडियम में, शायद बारह फुट हो जाएगा गन्ना। भाइयों हाइट ये बहुत है मेरे हिसाब से, चौदह पंद्रह चौदह पंद्रह फुट तो वो किसान करता है जो एक आदमी का बोता है, सिर्फ सैंपल के लिए दिखाने के लिए। जिनके खेत खेत में चौदह पंद्रह फुट का कमी होते हैं। इसलिए भाइयों ये जो है नब्बे कुंटल भी निकल जाए तो बहुत अच्छी बात है, हम बड़े खुश हैं। क्योंकि हमने इसमें कुछ नहीं किया, ना वो चलाया वो बरमसा, ना हमने मट्टी चढ़ाई, ना जुताई की, ना खुदाई की, बस ये बंधवाया है चार एक बार। दो एक हज़ार रुपये बीघा इसकी बंधाई गई है, वो भी इसलिए कि हमारे पास छोटा साधन नहीं था। भैया कई बार मन करता है छोटा ट्रैक्टर लेने को, लेकिन हिम्मत हार जा। तीस पैंतीस बीघा किसान क्या ले ले, क्योंकि इतनी बचत नहीं है गन्ने में कि जो उसमें छः सात लाख रुपए लगा दे। मेरे ख्याल में सवा पाँच, साढ़े पाँच लाख का तो ट्रैक्टर ही है, फिर उसके तो कम से कम ढाई तीन लाख के यंत्र हैं सारे। क्योंकि जब वो ट्रैक्टर लिया जाएगा तो यंत्र भी चाहिए, बिना यंत्र के काम नहीं चलता। अब इसमें हमने दोहरा बो दिया, ट्रैक्टर होगा तो ये पाँच फुट जगह छोड़नी पड़ेगी, खाली पड़ी रहेगी, उसका मलाल सा आता है किसान को। अगर पड़ोस में देखें ये बत्तीस इंच पे बोया हुआ गन्ना बंधवाया ये भी चार चार बार हमारा पंडित जी ने, तो इसे देख के तो टंच विधि बढ़िया लगती है। ये कम से कम तो ठाड़ा खड़ा है इसमें। ये इधर अंकित का सादा है, बिल्कुल ये सादा हमें फेल कर रहा है। सादा गन्ना भी बढ़िया है इनका है मेरे ख्याल में बत्तीस या चौंतीस इंच पे है क्या ख्याल में, ये छत्तीस में मेरे ध्यान नहीं है। ये शादी विधि का बोया गन्ना है भाइयों, हमारे टक्कर पे गन्ना हम सभी इक्कीस है। देख ले कोना ऊपर को चमक रहा, लेकिन हम खुश हैं अपने से गन्ने से, क्योंकि आपका बहुत किसान मरे हैं जिसमें टोबर आ गया, हमारी जान बख्श दी आपको फिर ऊपर वाले ने, टोबर नहीं आ पाया। ये देखिए बिल्कुल निरोग खड़ा है, ये भी गन्ने में रोग नहीं है। ये अड़तीस गन्ना है भाइयों। मैं दगड़े की साइड भी आपको दिखा रहा हूँ। मैं कोने पे खड़ा हूँ, गांव के यहाँ चक्का कोना हमारे। ये देखिए गांव की दूरी, ये हमारा गांव आ गया है सामने। ये खेत छोड़ते ही जगपाल सिंह के कोने पे गांव शुरू हो गया। इतना चक तो होना भी चाहिए। बिल्कुल मिले हुए में बहुत नुकसान होता है भाइयों, जंगल टट्टी वाले बहुत गड़बड़ करते हैं, इसलिए हम हम खुश अपने चक से। दो लड़के हमारे पुनीत बबलू, इन दोनों के एक एक, एक बच्चा है, अपना छोटा परिवार है, सुखी परिवार। तो भाइयों माँ बाप का ही फ़र्ज़ होना चाहिए कि अपने बच्चों के लिए कुछ करे। कुछ मेरे भाई दारू में लिप्त रहते हैं किसान भाई, मैं उनसे कहना चाहता हूँ, मैं ज़बरदस्ती नहीं कर सकता, समझ तो उनकी अपनी है। उनसे कहना चाहता हूँ कि वे आगे का ध्यान रखें और ये ना सोचे कि आज हम बेच कर खा जाएँगे, कल को हमारे बच्चे का मजदूरी करेंगे। भाई ये बुराई तो मजदूरी में भी नहीं है, जब मजदूरी कर रहे हैं वे भी हमसे खुशहाल हैं। लेकिन किसान की एक ये पहचान सी बन गई, किसान बिना खेती किसान सा नहीं होता। तो दोस्तों, अगर मेरी बात अच्छी लगी हो तो थोड़े कहे को अधिक समझना, अपने आप को बचाओ। अगर हम किसान हैं तो किसान ही रहने चाहिए हमारे बच्चे भी। कोई बच्चा तरक्की करना चाहता है तो उसे बाहर पढ़ाइए, अगर नहीं करना चाहता तो उसे खेती में लगाइए अपने साथ में। जैसे हमारा अंश पुनिया पढ़ भी रहा है, खेती का भी ध्यान रखता है बच्चा। हमें पता है उसे खेती से चाहे वो अफसर बन जाए, लेकिन खेती में मोह नहीं खत्म होना चाहिए बच्चों का। भाई ये वीडियो में इतना ही काफ़ी है आज की। मैं नमस्कार।